हमारे देश भारत के कई शहर अपने दामन में कई रहस्यमयी घटनाओं को समेटे हुए हैं। ऐसी ही एक घटना है Rajasthan के जैसलमेर जिले के Kuldhara गांव की। ये गांव पिछले 170 साल से वीरान पड़ा है। Kuldhara गांव के हजारों लोग एक ही रात में इस गांव को खाली करके चले गए थे और जाते जाते श्राप दे गए थे कि यहाँ फिर कभी कोई नहीं बस पाएगा। तब से ये गांव वीरान पड़ा है। कहा जाता है ये गांव रूहानी ताकतों के कब्जे में है। कभी ये हंसता खेलता गांव आज एक खंडहर में तब्दील हो चुका है। टूरिस्ट प्लेस में बदल चुके Kuldhara गांव घूमने आने वालों के मुताबिक यहां रहने वाले पालीवाल ब्राह्मणों की आहट आज भी सुनाई देती है। उन्हें वहां हर पल ऐसा अनुभव होता है कि आसपास कोई चल रहा है। बाजार की चहल-पहल की आवाजें आती हैं, महिलाओं की बात करने की, उनकी चूड़ियों और पायलों की आवाज हमेशा ही वहां के माहौल को भयावह बनाते हैं। प्रशासन ने इस गांव की सरहद पर एक फाटक बनवा दिया है, जिसके पार दिन में तो सैलानी घूमने आते रहते हैं, लेकिन रात में इस फाटक को पार करने की कोई हिम्मत नहीं करता। जैसलमेर से लगभग 18 किलोमीटर दूर ये गांव बसा हुआ है। पालीवाल समुदाय के इस इलाके में चौरासी गांव थे और ये उनमें से एक था। मेहनती और रईस पालीवाल की Kuldhara शाखा ने बारह सौ इक्यानवे में तकरीबन 600 घरों वाले इस गांव को बसाया था। Kuldhara गांव पूर्ण रूप से वैज्ञानिक तौर पर बना था। ईंट पत्थर से बने इस गांव की बनावट ऐसी थी कि यहाँ कभी गर्मी का एहसास नहीं होता था। कहते हैं इस कोण में घर बनाए गए थे कि हवाएं सीधे घर के भीतर होकर गुजरती थीं। Kuldhara के ये घर रेगिस्तान में भी वातानुकूलित का एहसास देते थे। इस जगह गर्मियों में तापमान 45 डिग्री रहता है, पर आप यदि अब भी भरी गर्मी में इन वीरान पड़े मकानों में जाएंगे तो आपको शीतलता का अनुभव होगा। गांव के तमाम घर झरोखों के जरिए आपस में जुड़े थे, इसलिए एक सिरे वाले घर से दूसरे सिरे तक अपनी बात आसानी से पहुंचाई जा सकती थी। घरों के भीतर पानी के कुंड, ताक और सीढ़ियां भी कमाल के हैं। जो गांव इतना विकसित था तो फिर क्या वजह रही कि गांव रातों रात वीरान हो गया? इसकी वजह था गांव का एक अय्याश दीवान सालम सिंह, जिसकी गंदी नजर गांव की एक खूबसूरत लड़की पर पड़ गई थी। दीवान उस लड़की के पीछे इस कदर पागल था कि बस किसी तरह उसे पा लेना चाहता था।
उसने इसके लिए ब्राह्मणों पर दबाव बनाना शुरू कर दिया। हद तो तब हो गई जब सत्ता के मद में चूर उस दीवान ने लड़की के घर संदेश भिजवाया कि यदि अगले पूर्णमासी तक उसे लड़की नहीं मिली तो वो गांव पर हमला करके लड़की को उठा ले जाएगा। गांव वालों की ये मुश्किल घड़ी थी, उन्हें या तो गांव बचाना था या फिर अपनी बेटी। इस विषय पर निर्णय लेने के लिए सभी चौरासी गांव वाले एक मंदिर पर इकट्ठा हो गए और पंचायतों ने फैसला किया कि कुछ भी हो जाए अपनी लड़की उस दीवान को नहीं देंगे। फिर क्या था, गांव वालों ने गांव खाली करने का निर्णय ले लिया और रातों रात सभी चौरासी गांव आंखों से ओझल हो गए। जाते जाते उन्होंने श्राप दिया कि आज के बाद इन घरों में कोई नहीं बस पाएगा। आज भी वहां की हालत वैसी ही है जैसी उस रात थी जब लोग इसे छोड़कर गए थे।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।